हेलो फ्रेंड्स कैसे आप सब में आशा स्वागत है आप सब का आशा डिलाइट में इस तरह की लंबी कुर्ती बनाने के लिए हमें सबसे पहले पाइपीन बनाना पड़ेगा पाइपीन से एक अच्छा लुक आएगा डिजाइन भी अच्छा लागेगा और कुर्ती सौट हम काट लेंगे यह लाइलन है अब इसमें एक्स्ट्रा लाइलन एटच करेंगे क्योंकि अब कुर्ती को लंबा करना है लाइलन भी है तो हमें लाइलन को भी एक्स्ट्रा जोड़ना पड़ेगा अब लाइलन को सिल लेंगे एक्स्ट्रा लाइलन के साथ उपड़ से और एक सिलाई लगा देंगे जिससे सिलाई मजबूत रहे और भी में तरह जिससे सिल लें अब कर लाओन का चाल खतम और सौम्स कोती ती च्छोंत में हमको करना है तो अब करना है अब up का महट हो गया अब इसमें में फेबरीं का काम है में फेबरिक में जो बनाये थे को अच्छ यह भीड़ी के सबस्कार लिए अगर इसके ऊपर एक अलग पेबरिक लिंगे तो उसका कुछ में सबस्क्राइब नॉर्मल से लगे लेकिन पाइपीन को सिलने से इन फेबरिक में इसका लुब बहुत खुबसुरत लगेगी आप देखिएगा फ्रेंड्स तो मेरी पाइपीन मेने सील लिया अब पाइपीन के ऊपर जो एक्स्ट्रा मुझे फेबरिक जोड़ना है मतलब सिलना है अब इसको स पाइपीन एटेज करने से फेबरिक का लुग बहुत ही खुबसुरत लग रहा है तो इस तरह से आप कोई भी पाइपीन यूज कर सकते हैं कोई भी कलर का आपको जो भी पसंद हो तो अब जो एक्स्ट्रा फेबरिक है इसको हम लुक कट कर लेंगे पाइपीन के साथ जो एक्स्ट्रा फेबरिक एटेज किया है उसके उपर और एक सिलाई लगा देंगे जो सिलाई साइड से खुला हुआ है उसको चारो तरफ से अच्छे से सिल लेंगे फ्रेंड्स इस तरह से मेरी शॉट कुर्ती लंग कुर्ती बन गई तो आप लोग को कैसी लगी फ्रेंड्स तो आप लोग इस तरह से आप लोग भी शॉट कुर्ती को लंग कुर्ती में बना सकते हैं यह बहुत ही कुपसरत लगती है तो मेरी यह वीडियो आप लोग को पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक कमेंट शेयर केजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा